Hello everyone, welcome back to A online solution. तो आज हम लोग पढ़ने वाले मैथ का इंपॉर्टेंट तीस क्वेश्चन। आज की इस वीडियो में आपको मैथ का ओनली तीस क्वेश्चन मिलेगा और आप लोग का चैलेंज है कि अगर आप मैथ एकदम अच्छे तरीके से तैयारी कर रहे हो तो तीस में तीस ला के दिखाइएगा, ठीक है ना, तब जानेंगे आप मैथ बेहतर तरीके से पढ़ाई कर रहे हो। तो शुरू करते हैं वीडियो को। आपको पर मैथ का टाइम दिया जाएगा बीस सेकंड। इतना कम समय <laughs> कैसे काम चलेगा? चलिए, तो तीस है ना, कोई दिक्कत नहीं, हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं। तीस क्वेश्चन है, आराम से बन जाएगा। तो देखिए कैसे बनाते हैं, सवाल को शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल यहाँ पे है, ये जो दिया हुआ है ये बहुलक निकालना है, ये बउआ वाला सवाल, इसको बोलते हैं हम लोग बउआ वाला सवाल। इसको बनाने के लिए क्या चाहिए भाई, सिंपल से समझिए, जो नंबर सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है, बार बार आ रहा है, देखिए नौ नौ नौ, यही होगा इसका बाहुलक। क्या होगा? बाहुलक, यही होगा बहुलक। ऑप्शन हो जाएगा सी वाला राइट आंसर। तो इसमें टाइम तो ज्यादा लेना नहीं। फिर आता है दो पांच सात तीन पांच डबल तीन का माध्यिका निकालना, मीडियम निकालना, मीडियन। अब माध्यिका निकालना भी बड़े आसान है, बहुत आसान बात है। क्या करते हैं, सबसे पहली बात तो इसको हम करेंगे आरोही क्रम या अवरोही क्रम, बढ़ते क्रम या घटते क्रम में अरेंज करेंगे। दो तीन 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 हो गया, और क्या पांच पांच सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात। जब गिनती करने पर सात आया यानी कि विषम संख्या आया, विषम संख्या जब आ जाए, जब विषम संख्या आ जाए गिनती करने पर, तो याद रखिए कि तीन पीस मतलब बंटवारा करना है इधर और इधर, और बीच में एक बच जाएगा। तीन अंक इधर हो गया, तीन अंक इधर हो गया, जो बीच वाला होगा वही इसका कहलाएगा माध्यिका। तो ये सम विषम था ना, तो बीच में एक बचा। अगर सम रहेगा ना, गिनते गिनती करने पे आठ गो आ जाए, छह गो आ जाए, आठ दस गो आ जाए, तो बीच में दो डिजिट बचेगा, दो डिजिट। जैसे मेरे ख्याल से अगला सवाल होगा, मेरे ख्याल से ये देखो अगला सवाल दिया हुआ, दो पांच सात तीन पांच तीन का माध्यिका निकालना है। अब इसका माध्यिका निकालना है, बड़ा आसान है भाई। क्या करते हैं, दो तीन तीन पांच सात पांच पांच, ये मैंने कहा कि अब बढ़ते क्रम में लिख दिया, चाहे तुम बढ़ते क्रम लिखो चाहे तुम घटते क्रम लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। यहाँ पे देखो जरा इसको गिन के देखो, एक दो तीन चार पाँच छह मिला लेना, एक दो तीन चार पाँच छह, ये छह है तब ये इधर से नहीं इधर से आएंगे, छह हो गया यानी कि सम है। अब सम है तो बीच में दो डिजिट बचना मांगता है, तो हम दो डिजिट बीच में बचाना है, तो क्या करेंगे भाई, तो दो इधर से, दो अंक इधर साइड हो गया, दो अंक इधर साइड हो गया, बीच में बचा ये तीन और पांच, तो ये दोनों को जोड़ देंगे और दो पीछे तो दो से कर देंगे डिवाइड, यानी कि इसका निकालना माध्य निकालना है। तो पांच तीन आठ बटा दो यानी कि कितना हो गया, चार आपका राइट आंसर हो गया। क्लियर, समझ में आ गया?
अगला सवाल, किसी घटना की प्रायिकता का अधिकतम मान क्या होता है? कोई भी घटना घटेगा उसका प्रायिकता का सबसे ज्यादा ज्यादा से ज्यादा मान क्या हो सकता है? तो प्रायिकता का ज्यादा ज्यादा मान क्या होता है? एक होता है। और न्यूनतम मान क्या होता है? न्यूनतम मान बोला जाता क्या होगा? न्यूनतम मान होगा जीरो, अधिकतम मान एक होगा, है ना। असंभव घटना की प्रायिकता क्या होता है? असंभव घटना की प्रायिकता क्या होता है? जीरो होता है। ये सब आपको याद रखना है। नेक्स्ट सवाल, कौन प्रायिकता में नहीं हो सकता है? प्रायिकता कौन नहीं हो सकता है? ये बहुत अच्छा सवाल है। प्रायिकता को जानने के लिए सिंपल सा लॉजिक है, प्रायिकता कहां से कहां तक होता है? प्रायिकता जो होता है वो जीरो होगा या जीरो से बड़ा होगा, या एक होगा या एक से छोटा होगा, यानी कि जीरो या जीरो से बड़ा, एक या एक से छोटा, इसके बीच में रहेगा। यानी कि जीरो होगा या जीरो से ज्यादा होगा, एक होगा एक से पहले होगा, इतना रहे, इसके अंदर सब रहेगा प्रायिकता। इसको हम ऐसे बोलते हैं कि जो प्रायिकता होता है वो जीरो या जीरो से बड़ा होता है या एक या एक से क्या होता है, छोटा होता है प्रायिकता। तो देखिए माइनस मतलब क्या होता है, जीरो से छोटा, तो बोला जीरो से छोटा नहीं होना है, जीरो से बड़ा होना है। तो माइनस आ गया तो समझो प्रायिकता नहीं होगा। ओके, यहाँ पे वन है होगा, जीरो पॉइंट वन हो जाएगा, वन पॉइंट जीरो तो वन ही हुआ ना। यदि पी और क्यू दो आभास संख्या तो उसका मासा क्या होगा? मासा यानी कि एच सी एफ, महत्तम समापवर्तक। कोई भी आभास संख्या दिया रहे, दो तीन पांच कुछ भी दिया रहे, उसका अगर आभास संख्या है तो उसका मासा हमेशा एक होगा। एग्जाम्पल के तौर पे ले लीजिए, कोई आभास संख्या लेना है लेकिन सेवन और कुछ ले लो, चलो सत्रह लेते हैं, सात और सत्रह दोनों क्या है, आभास संख्या है। अब जब दोनों आभास संख्या होगा तो इसका बोलेंगे आपको बाबू बताओ एच सी एफ क्या होगा, तो क्या होगा इसके एच सी एफ वन होगा। क्या होगा इसके एच सी एफ वन हो जाएगा, एच सी एफ हमारा ऑप्शन हो जाएगा बोला। यहाँ पे ऐसे लगा हुआ है, बार लगा थ्री पॉइंट टू सेवन ऐसे बार, ये बोलता कि ये जो बार है ना ये कौन संख्या, परिमेय की आप परिमेय संख्या है। तो जल्दी बताओ कमेंट कर क्या होगा, ये होगा परिमेय संख्या। तो आपको मैं एक होमवर्क दे रहा हूँ यहाँ पे, इस अभी तो सवाल खत्म नहीं होगा, इस होमवर्क का आंसर कमेंट बॉक्स में कीजिएगा। थ्री पॉइंट टू सेवन के ऊपर रेकरिंग है, इसको P बटा Q के रूप में बदलना है, ठीक है ना। इसको जो है क्या करना, P by Q के रूप में आपको चेंज करना है और इसको बदल कर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, ठीक है। चलिए ये आप लोग का होमवर्क रहेगा, अभी बहुत बाकी है बाबू, अभी तो ट्रेलर शुरू हुआ है। कौन अभाज्य नहीं है? ओ भाई साहब, अभाज्य कौन नहीं है, यानी इस चार में तीन अभाज्य है, एक अभाज्य नहीं होगा। तो तेरह अभाज्य है, उनतीस अभाज्य है, इकतीस अभाज्य, सत्ताईस तो भाज्य संख्या, सत्ताईस का कौन संख्या है, ये जो है भाज्य संख्या है। नेक्स्ट है, बहुपद लिखा हुआ x पर पावर पांच minus two x cube minus three x square plus five. इसका घात बताना है, मतलब पावर, सबसे बड़ा पावर क्या होता है। तो देखिए हर बार सवाल पूछते हैं एग्जाम में, ये वाला पावर बोलेगा ना तो सबसे बड़ा पावर देखिएगा वही तुम्हारा आंसर हो जाएगा। सबसे बड़ा पावर कितना है, पांच है, यही होगा इसका राइट आंसर, इसी को बोलेंगे घात बोलेंगे। नेक्स्ट है कौन अलग है। अलग मतलब देखो यहाँ पे ऑप्शन को मैं सुधार देता हूँ, तीन बटे पांच, वन बाई रूट सोलह, वन बाई रूट टू और ये twenty five by root three. अब अलग बोला गया यहाँ पे ना, कौन अलग है। चलिए देखिए यहाँ पे अलग कौन हो जाएगा। तो एक चीज आपको देखने को मिल रहा है, अलग कौन है। देखिए यहाँ पे एक चीज भाज्य अलग हम किस आधार पे कर सकते हैं, चाहे परिमेय अपरिमेय के रूप में भी अलग हो सकता है, भाज्य अभाज्य के रूप में अलग हो सकता है। यहाँ पे देखा जा रहा है तो ये तो देखो, ये तो परिमेय संख्या हो गया, ठीक है, ये भी परिमेय संख्या हो गया। One by root two, root two तो रूट का टू का तो वैल्यू निकलेगा नहीं, यहाँ पे मिस्टेक लगता है क्वेश्चन में, यहाँ पे ऑप्शन में कहीं ना कहीं एक जगह मिस्टेक है, ठीक है ना, क्योंकि देख रहे हैं ये दोनों जो है परिमेय नंबर है, परिमेय संख्या है, और ये दोनों क्या है, अपरिमेय संख्या है। तो मैं ऐसा काम करता हूं ना, मैं ऐसा काम करता हूँ, इस ऑप्शन को मैं अपने अकॉर्डिंग चेंज करता हूँ, ठीक है ना। देखिए ऐसा करते हैं, ये जो है ना यहाँ पे शायद रूट होगा, ये हट गया शायद, थ्री बाई रूट फाइव करते हैं इसको, three by root five, okay. इसको लिखते हैं वन बाई रूट सोलह, ठीक है, ये क्या हो गया वन बाई रूट टू हो गया, ये है ट्वेंटी फाइव रूट और बटे। तो एक चीज यहाँ पे गौर कीजिए, यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है आपको, यहाँ पे ये अपरिमेय है, ये अपरिमेय, ये अपरिमेय, तो परिमेय कौन हो जाएगा, ये हो जाएगा परिमेय, तो इस प्रकार अभाज्य अलग हो जाएगा, मतलब इनमें से चारों कौन भिन्न है, अलग कौन है। तो खैर ऑप्शन वहां पे गड़बड़ था, समझ लीजिए इसको। चलिए अगला सवाल है, संख्या 50 और 25 के एचसीएफ और एलसीएम का गुणनफल निकालना है। गुणनफल यानी कि आपको 50 और 25 का क्या निकालना है, एचसीएफ और एलसीएम, और दोनों गुना कर देना है। चलिए तो एलसीएम निकालना ना, एलसीएम क्या होगा बताओ, एलसीएम तो 50 हो जाएगा और एचसीएफ क्या होगा, एचसीएफ तो 25 हो जाएगा भाई, है ना। गुना कर दो।
पच्चीस पच्चीस पचास गुना पच्चीस, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, बारह पचास हो गया राइट आंसर, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक तीन एक दो तीन का माध्य क्या होगा? बहुत अच्छा सवाल है, पूछता है माध्य क्या होता है। One plus two plus three, इसको जोड़ो, तीन है, तीन पीछे ना, एक दो तीन है ना, तो तीन से डिवाइड कर दो, एक दो दो एक तीन एक तीन छः, छः बटा तीन यानी कि कितना गया, दो आ गया इसका राइट आंसर। इन सभी सवाल को घंटी में चुटकी में ना बज रहा, हाँ गया, चुटकियों <laughs> चुटकी में बनाना है। चलिए मेरे ख्याल से आपको आता होगा शायद ये करने के लिए। कौन रैखिक बहुपद है? रैखिक बहुपद बोलते हैं बाबू जिस बहुपद पर एक घात होता है, केवल एक घात। यहाँ पे समझ लीजिए ये जो है ना स्क्वायर के रूप में है, ये स्क्वायर है, ये पावर तीन है, यहाँ पे नहीं कुछ है। ये द्वि दो घात है ना, इस बहुपद में दो घात है तो द्विघात बहुपद हो गया, ये भी द्विघात बहुपद हो गया, और ये क्या है त्रिघात बहुपद, और ये जो है रैखिक एक पावर एक्स पे, पावर हमको देखना है चर मान पे, एक्स वाई पर जो है वैल्यू देखना है, पावर देखना है। एक घात, एक घात एक के बहुपद को क्या कहते हैं? इस पर एक घात होता है उसको बोलते हैं रैखिक बहुपद। इस पर दो घात होता है उस पर क्या होता है? द्विघात बहुपद। इस पर त्रिघात होता है उसको बोलते हैं त्रिघात बहुपद। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम तीन लगातार प्राकृतिक संख्याओं का माध्य क्या होगा? प्रथम तीन लगातार प्राकृतिक संख्याओं का माध्य क्या होगा? प्राकृतिक संख्या क्या होता है? एक दो तीन, ये तो पहले वाला सवाल आ गया। चलिए लूटिए तो बनाइए इसको फटाफट। माध्य निकाला तो तीन से डिवाइड करेंगे, छह बटे तीन कितना हो गया? दो हो गया। प्रथम तीन लगातार प्राकृतिक संख्याओं का माध्य हो गया दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक से तीन चार पांच का माध्य चार हो तो एक्स का मान क्या होगा? ये भी सवाल पूछते हैं एग्जाम में, आपको बनाना है। X plus three plus four plus five plus और कुछ नहीं है, कितना पैसा है देखो, एक दो तीन चार, चार से डिवाइड कर देंगे, और इतना बराबर दिया हुआ, माध्य बराबर दिया हुआ है। ये क्या, ये क्या है, ये क्या है? ये माध्य है। अब माध्य बराबर दिया हुआ है चार, चार को चार से गुना कर देंगे। तो यहाँ पे देखो पहले पाँच चार तीन सात, सात पाँच बारह और चार चौक सोलह, तो बारह जाके माइनस हो जाएगा बउआ, क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है ना जी, ऑप्शन ए हो गया। चलिए अगला सवाल यहाँ पे है, यदि दो चर में दो रैखिक समीकरण के हल अनंत हो तो उनके आलेख कैसा होगा? हल क्या हो? अनंत हल हो। कैसा हल हो? अनगिनत हल हो, अनंत हल हो। तो जब अनंत हल होता है यानी कि A one by A two बराबर B one by B two बराबर C one by C two, जब अनंत हल होता है तो उसको बोलते हैं संपाती।
क्या बोलते हैं? संपाती। और जब कोई हल नहीं होगा तो कोई हल नो सॉल्यूशन जब होगा तो समांतर, है ना। और प्रतिच्छेदी कब होगा? जब एक हल होगा, प्रतिच्छेदी बोलेंगे। ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। Sine theta minus cos theta का whole square plus sine theta plus cos theta का होल स्क्वायर, ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर पे बनाना है। कैसे बनाते हैं चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे ए माइनस बी का होल स्क्वायर तो क्या हो जाएगा? A square plus B square minus two A और बी हो गया। तो यहाँ पे A square plus B square plus two A B. अब देखिए यहाँ पे कीड़ा ज्यादा उड़ रहा, ये वाला और ये वाला कट जाएगा। Sine square plus cos square क्या होता है? वन होता है। Sine square plus cos square क्या होता है? वन होता है, और वन वन टू होता है, ऑप्शन नंबर ठीक है। तो दो ऑप्शन हो गया, दो आंसर राइट हो गया। अगला सवाल है, यदि tan थीटा बराबर रूट थ्री हो तो थीटा का मान क्या होगा? एकदम बउआ वाला सवाल सब बनाइएगा। tan थीटा बराबर हो गया रूट थ्री, थीटा का मान क्या होगा? मुझे बताओ कि tan रूट थ्री कब होता है? जब tan रूट थ्री कब होता है? जब tan साठ डिग्री होता है। तो tan tan कट गया, थीटा बराबर साठ डिग्री। ये आपसे पूछा जा रहा कितना हो गया, थीटा का वैल्यू कितना हो गया? साठ डिग्री हो गया। अगला सवाल है, यदि थीटा बाई टू है पैंतालीस डिग्री डिग्री होगा तो कॉट थीटा का मान क्या होता है? अब देखिए तो थीटा बराबर क्या होगा? पैंतालीस दूना, पैंतालीस दूना कितना होता है? थीटा बराबर पैंतालीस दूना नब्बे होता है, यानी कि कॉट नाइन्टी ना, कॉट नाइन्टी क्या होगा? कॉट नाइन्टी का कॉट का फॉर्मूला क्या होता है? कॉस बटे साइन। कॉस नाइन्टी का वैल्यू जीरो, साइन नाइन्टी का वैल्यू वन, यानी कि वहां करेंगे क्या आएगा? जीरो आ जाएगा। तो कॉट नाइन्टी का वैल्यू जीरो होता है। टेबल याद है आपको? टेबल याद है तो आराम से बना लीजिएगा। यदि ए प्लस बी नब्बे डिग्री है तो कॉस ए का मान क्या होगा? बहुत अच्छा सवाल है, जानदार सवाल है, एकदम मजेदार वाला सवाल। बोला गया कॉस ए प्लस बी बराबर नब्बे डिग्री, बोलता है कॉस ए का मान क्या होगा? कॉस ए, तो ए हमको पता रहेगा तब तो बनाएंगे, ए का मान मालूम रहेगा तभी तो ए के जगह पे वैल्यू पुट कर देंगे। तो नहीं मालूम तो हम ए का मान यहाँ से, देखो देखो कीड़ा उड़ रहा, नाइन्टी माइनस बी हो गया, बी को उधर भेज दिए। अब मेरे को ए का मान पता चल गया नब्बे माइनस बी, अब यहाँ बैठाते हैं कॉस ए के यहाँ पे क्या लेंगे नब्बे माइनस, तो कॉस नाइन्टी माइनस थीटा क्या होगा? साइन थीटा बी क्या होगा? यहाँ पर जाएगा साइन बी।
ऑप्शन नंबर सी वाला हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाह त्रिकोणमिति से तो ढेर सारा सवाल है। Sine theta plus sine square theta बराबर वन दिया हुआ है, तो इसका मान निकालने बोलता है। क्या करेंगे देखिए, इस साइन थीटा को आप ऐसे लिखिए, स्क्वायर को उधर भेजिए, one minus sine square theta. अब मुझे बताओ वन माइनस साइन स्क्वायर क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा होता है। यहाँ तक समझ में आ गया। अब आपको ये वाला दे रहा, क्या लिख रहा है यहाँ पे, मैं यहाँ पे लिखता हूँ कलर, यहाँ पे दे रहा क्या, cos square theta plus cos पर पावर फोर है ना, तो उसको ऐसे पहले लिख लेते हैं, कॉस पर पावर फोर है ना, तो इसको हम ऐसे लिखें कॉस स्क्वायर थीटा का स्क्वायर लिख सकते हैं ऐसे, ऐसे कर सकते हैं हम। चलिए अब यहाँ पे देखो कॉस स्क्वायर के बराबर क्या आ गया, साइन आ गया। इसको ऐसे छोड़ दो, इसको मत कुछ करो, यहाँ करो कॉस स्क्वायर अंदर में देखो, ये देखो अंदर वाला, ये वाला देखो, ये वाला कॉस स्क्वायर के जगह पे मैं क्या लिख दूं, ऊपर स्क्वायर तो रहेगा रहेगा, अंदर वाले की बात कर रहा हूँ, इसके जगह पे हम साइन लिख सकते हैं ना, क्योंकि कॉस स्क्वायर बराबर साइन दिया हुआ है। चलिए तो अब मैं क्या करूंगा, कॉस स्क्वायर को ऐसे रहने देंगे, इसके पे लिखेंगे साइन तो साइन हो जाएगा, और ऊपर वाला स्क्वायर तो लिखना पड़ेगा। अब पता है sine square plus cos square क्या होता है, वन। इतना बड़ा सवाल में इतने छोटा सा आंसर आया भाई साहब, है ना। नेक्स्ट यहाँ पे इस सवाल का जवाब क्या होगा, eight eight sec square eight tan square, तो ए आठ को ले लो कॉमन, तो sec square theta minus tan square theta. अब बताओ sec square minus tan square क्या होता है, वन, यानी कि आठ एकम आठ। ऑप्शन नंबर क्या हो गया, सी वाला हो गया बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट बिंदु दिया हुआ है root two root three minus root two किस पाद में है, किस चतुर्थांश में, किस क्वाड्रेंट में है। ये देखिए प्लस में है, ये माइनस में है। आपको पता है प्लस माइनस किस में होता है, प्लस माइनस प्लस माइनस किसमें आएगा, चतुर्थ चतुर्थांश, प्लस माइनस। दो बिंदु दे दिया है, इसको मिलाने वाले मध्य बिंदु का नियामक क्या निकालना है, मध्य बिंदु का नियामक निकालना है। मध्य बिंदु का नियामक क्या होता है, X one plus X two by two, Y one plus Y two by, ये होता है मध्य बिंदु का नियामक। ये क्या है, X one Y one X two Y two. तो अब देखो एक्स वन कितना है, दो है, एक्स टू कितना है, माइनस टू है।
वाई वन माइनस टू है और वाई टू कितना है? दो है। दो में से दो घटेगा ज़ीरो बटे दो, ज़ीरो बटे दो, ज़ीरो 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 बन गया हीरो। ऑप्शन नंबर ए हो गया राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट सवाल, वाई अक्ष पर स्थित किसी बिंदु का निर्देशांक क्या होता है? वाई अक्ष पर कोई बिंदु अगर है, अगर कोई पॉइंट है, कोई बिंदु है, कहाँ पे है? वाई पर है, कहीं पर भी मान लेते यहाँ पे है। यहाँ पे रहने का मतलब है कि बिंदु ना तो इधर जा रहा ना तो इधर जा रहा। भाई एक्स का मान रहेगा तब तो इधर बढ़ेंगे, वन टू थ्री इधर। ये क्या है? ये क्षैतिज है और ये उदग्र है। तो क्षैतिज कब बढ़ेंगे? दाएँ तरफ़ या बाएँ तरफ़, जब एक्स का मान रहेगा। बिंदु वाई पे है मतलब ना तो इधर जा रहे ना तो उधर जा रहे, तो एक्स ज़ीरो है तब तो, तो ही बोला गया कि वाई अक्ष पर किसी बिंदु का निर्देशांक क्या होगा, यानी कि एक्स क्या है, ज़ीरो है और वाई है। जब भी निर्देशांक लिखते हैं, पता ना, जब भी निर्देशांक लिखते हैं तो एक्स और वाई के रूप में लिखते हैं। हमेशा पहले एक्स होगा फिर बाद में वाई होगा। तो यहाँ पे एक्स ज़ीरो है, वाई कुछ होगा नहीं मालूम, वाई को वाई लिख दे तो बोलेंगे ज़ीरो और वाई क्या होगा, ज़ीरो। कोई बिंदु ज़ीरो सिक्स है किसी तल में है तो इस बिंदु की स्थिति किस अक्ष पर होगा? ज़ीरो छह है, क्या है? ज़ीरो छह कहाँ पे होगा बताओ? ज़ीरो छह मतलब कहाँ पे होगा? एक्स अक्ष पे होगा कि वाई अक्ष पे होगा? ज़ीरो छह, एक्स तो ज़ीरो है, वाई छह है, तो कहीं ना कहीं तो रहेगा, एक दो तीन चार पाँच छह, कहीं ना कहीं यहाँ पे होगा ज़ीरो और छह। तो बोला बिंदु स्थिति क्या होगा? ये बिंदु कहाँ पे है? बिंदु कहाँ पे है? वाई अक्ष पर है। ठीक है, अगला मूल बिंदु का नियामक क्या होता? किसको नहीं पता भाई मूल बिंदु का नियामक बताओ, किसको नहीं मालूम? कौन बदनसीब है जिसको मालूम नहीं होगा मूल बिंदु का नियामक क्या होगा? ज़ीरो हो जाए, ज़ीरो ज़ीरो। ये दिया हुआ x square plus four x plus one बराबर ज़ीरो, मूलों की प्रकृति बताना। सवाल आता है कि मूलों की प्रकृति बताइए, तो मूलों की प्रकृति कैसे निकालते हैं बताओ? मूलों की प्रकृति निकालने के लिए हमको डी का मान निकालना पड़ेगा, b square minus four a c वाला फॉर्मूला। बी कितना है? चार है, चार का स्क्वायर, ए कितना? वन है, एक्स स्क्वायर वन से गुना हो रहा, सी का वन, चार चौक सोलह माइनस चार कितना गया? बारह। अब देखो डी का मान, अगर यहाँ पे कोई भी सवाल दिया रहे, कोई भी सवाल हो, डी का मान अगर ज़ीरो से बड़ा आ गया, डी का मान, डी का मान अगर ज़ीरो से बड़ा आ गया, अगर डी का मान ज़ीरो से क्या आ गया, बड़ा आ गया, तो वास्तविक तो है लेकिन समान नहीं, असमान है, यानी कि प्लस में आ गया, मतलब वन टू थ्री फोर कुछ भी आ जाए प्लस में आ, ज़ीरो से बड़ा आ जाए, ज़ीरो से बड़ा मतलब प्लस में बड़ा आ जाए। और अगर कभी बनाए और डी का मान आ जाए ज़ीरो, कोई ऐसा सवाल दिया रहे उसको बनाए और आंसर क्या आ गया, ज़ीरो आ गया, तो बोलेंगे समान होगा, यानी कि वास्तविक और समान होगा। और अगर कभी बनाए आंसर आ गया माइनस में, तो आ सकता है कोई ऐसा सवाल हो जिसको बनाने पर आंसर माइनस में आ जाए, तो बोलेंगे डी जो है वो छोटा है जीरो से। ओके, चलिए आखिरी सवाल आपके लिए, आज मैं इतना ही बता पाऊंगा। A x square plus B x plus C बराबर जीरो, ये मूल समान होंगे कब? अब ये बताने ऑप्शन, ये स्क्वायर दियो ना, स्क्वायर स्क्वायर है, तो देखिए तो समान होने का मतलब क्या होता है, डी बराबर जीरो, मूल समान होंगे मतलब मूल मतलब डी का मान जीरो हो गया। अब डी का formula B square minus four A C बराबर तो बी का मान कितना है, अच्छा बी के यहाँ पे बी ही लिखा हुआ तो क्या दिक्कत है, सब कुछ तो हो गया ना। माइनस फोर ए सी किधर भेज दो, प्लस फोर ए सी हो गया, B square plus four A C plus four A C, यहाँ पे हमारा हो गया राइट, मतलब यहाँ पे हो गया हमारा खत्म। देखिए एक बात समझिए, किसी को क्रैश कोर्स में जुड़ना है, किसी को क्रैश कोर्स में जुड़ना है, बेहतरीन पढ़ाई करनी है, किसी का पढ़ाई कम हुआ है, नहीं हो पा रहा सही से, तो आपको लगेगा दो सौ निन्यानवे रुपया। ये पैसा हो सकता है आप एग्जाम के टाइम करीब में देख रहे होंगे तो आपको महंगा लग रहा होगा, पिछले पाँच छः महीने से चलते आ रहा, तो अभी भी वही प्राइस है। और इसका प्राइस अभी इसलिए इतना है क्योंकि हालांकि ज़्यादा प्राइस है, दो हज़ार नहीं है, दो सौ निन्यानवे है। तो इसमें केवल आपको पीडीएफ नहीं दिया जाता है, आपको A A online solution app में जोड़ा जाता है। ओके, हमारा मोबाइल नंबर बिरासी दस बयालीस बत्तीस डबल जीरो, इसमें जोड़ा जाता है। और आपको सिर्फ पीडीएफ नहीं मिलता है, नोट्स मिलेगा, क्वेश्चन मिलेगा, सबसे बड़ी बात लाइव क्लास मिलेगा। जैसे अभी आप यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं ना, तो यूट्यूब में क्या है कि सब बच्चा देख देख के भी आंसर कर सकते हैं, कोई मारा ए सब ए मार दिया, कोई बी मारा सब बी मार दिया। लेकिन एप्लीकेशन में जब आप पढ़ते हैं ना, तो आप ही अकेला होते हो, आपके आसपास कोई नहीं होता है। तो आप क्या कमेंट करते हो, मैं देखता हूँ, अच्छा अच्छा ये बंदा ये कमेंट किया, मतलब गड़बड़ है। अब आपको वहां पे बनाना पड़ता है, कलम चलाना पड़ता है। ये कब होगा? जब दो सौ निन्यानवे रुपये खर्च करेंगे तब होगा, ठीक है ना। तो क्रैश कोर्स में जुड़ जाइए। मेरे तो मेरे मैं तो यही बोलूंगा भाई, जिसका पढ़ाई अभी सही से नहीं हो पाया, इसमें जुड़िए, सारा बेनिफिट होगा, गेस्ट क्वेश्चन वगैरह सब कुछ इस, इसमें मिलने वाला है, बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। इसके अलावा इसके अलावा अगर आपको अगर आपको जुड़ना है, जुड़ना नहीं बोले अब क्या जुड़ा, अगर आपको वेबसाइट पे टेस्ट देना है तो टेस्ट देने का बड़ा अच्छा तरीका है। आपको वेबसाइट पर टेस्ट देने का बहुत अच्छा मौका मिलेगा, बिना पैसा खर्च किए फ्री में टेस्ट दीजिएगा। आप पढ़ भी सकते हैं, आप गूगल पे सर्च कीजिए A online solution dot in भी सर्च कर सकते हैं या तो नहीं भी कर सकते हैं। तो हम अपना दो वेबसाइट, एक डॉट इन वाला है, एक ऑफिशियल डॉट कॉम है। अगर आपको पढ़ना है, टेस्ट भी देना तो यहाँ पे आ सकते हैं। कभी कभी थोड़ा स्लो चलता है तो आप डॉट इन पे जा सकते हो टेस्ट देने के लिए, खुल जाता है कभी कभी। चलिए खुल गया।
यहाँ पे आएंगे आपको देखो, यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट का ऑप्शन, यहाँ पे टेस्ट होता है, डेली टेस्ट होता है, जाके टेस्ट दीजिए। तैयारी करनी है आपको, चैप्टर वाइज टॉपिक करना है। जैसे कि मान लीजिए हमको पढ़ना है साइंस का, साइंस खोल लेते हैं, साइंस की पढ़ना है, साइंस का रिवीजन करना है, साइंस ओपन कर लेते हैं। साइंस ओपन करने के बाद यहाँ पे नीचे आइए, देखिए आपको यहाँ पे बहुत अच्छा मिलेगा, जैसे विद्युत धारा है ना, यहाँ पे पढ़ने का है, मतलब सवाल है जवाब दिया वहीं पे, तो पढ़ने का है, यहाँ पे टेस्ट देना, टेस्ट टेस्ट दीजिए, क्लिक कीजिए, देखिए खुलेगा टेस्ट। अब आपके लिए बहुत बेनिफिट यहाँ पे मिलेगा, एग्जाम के लिए बहुत अच्छा है, आप आइए पढ़िए। विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रा क्या, अगर मान देंगे घंटा वाट मान मार देंगे ना तो बोलेगा नहीं बाबू ये गलत है, अच्छा ये भी गलत है, ओ माय गॉड, इसका आंसर होगा यूनिट। तो ये यहाँ पे आंसर है, मिस्टेक है, मैं इसको सुधार दूंगा। ऐसे मान अब नहीं, कोई कोई सा टिक लगाने में हो जाता है। विद्युत शक्ति कैसा मात्रा क्या होता है, वाट, तो वाट पे क्लिक लगाएंगे, देखिए बोलेगा हाँ बिल्कुल सही है। तो आप जाके इस तरह से पढ़ाई कर सकते हो, रिवीजन कर सकते हो, ठीक है। चलिए बाकी मैंने अभी आपको दिया एक होमवर्क, और उस होमवर्क को आपको आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। आपने 30 में कितना बनाया ये मुझे बताना है। होमवर्क क्या था, 3.27, इसके ऊपर रेकरिंग है, इसको P बटे Q के रूप में लिखिए, P बटे Q के रूप में क्या होगा वो मुझे कमेंट करके बताइए, ठीक है। बाकी आपका कोई सवाल है नीचे कमेंट बॉक्स पूरा खाली है, भर दीजिए पूरा कमेंट बॉक्स, लाइक्स कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए, व्हाट्सएप के स्टेटस पे लगा लीजिए। कैसा लगा मैथ पढ़ कर, मजा आया? डेली हमारी क्लास चलती है 2 बजे दिन में और शाम के 6 बजे शाम को, जरूर आइए। और ऐप, ऐप पे भी क्लास चलती है, मैसेज यहाँ पे नंबर दिख रहा है आपको, एक मोबाइल नंबर, कॉल करो, मैसेज करो, बात करो और फिर जो करना वो करो। Okay, that's all, thank you everyone, best of luck and तैयारी एकदम जम के करते रहो। Okay, bye.